हेलो दोस्तों, मैं Dr.koshal yadav फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम एनाटॉमी ऑफ द periodontium का दूसरा पार्ट करेंगे, क्योंकि पहले वाला वीडियो थोड़ा बड़ा हो रहा था तो इसलिए हम लोग इस वाले वीडियो में उसको कंप्लीट करेंगे थोड़ा। तो शुरू करते हैं। तो interdental gingiva की अगर बात करें हम लोग, तो interdental gingiva क्या होता है? The interdental gingiva occupies the space in the interdental embrasure. देखो ये वाली जो जगह होती है ना, इसको बोलते हैं इंटरडेंटल एम्ब्रेजर, क्योंकि दो दांत के बीच में, ये एक दांत हो गया, ये एक दांत हो गया, इन दोनों दांत के बीच में जो जगह है यहाँ पे उसको इंटरडेंटल एम्ब्रेजर बोलते हैं। और उस पे जो वो जिंजाइवा आता है उसे interdental gingiva बोलते हैं। वेरी सिंपल, ठीक है। अब interdental gingiva जो होता है वो तीन टाइप का होता है, ठीक है ना। <clears throat> एक तो बकल साइड में होगा, इंटरडेंटल पैपिला भी बोलते हैं इसको। दूसरा पैलेटल साइड में होगा, ठीक है। ये तो बकल साइड हो गया, ये बकल साइड हो गया, ये पैलेटल साइड हो गया। और एक जो होता है उसको बोलते हैं कॉल बोलते हैं, जो मोलर्स में आपको देखा जाता है, दोनों दांत, जैसे ये एक दांत हो गया या इस साइड दूसरा दांत होगा, तो दोनों दांत के बीच में जो ये डिप्रेशन देख रहे हो ना, ये जो जिंजाइवा आ रहा है उसे कॉल बोला जाता है, ठीक है। तो तीन टाइप का हो गया, एक बकल, एक पैलेटल, एक कॉल, ठीक है, समझ गए इतना। <clears throat> उसके बाद अब interdental gingiva को पढ़ते हैं। इन दी एंटीरियर टीथ, जो सामने वाले टीथ होते हैं वहां पे इंटरडेंटल जिंजाइवा पिरामिडल फॉर्म का होता है। देखो अभी हमने देखा था, ये देखो जो interdental gingiva है, जो एंटीरियर, ये एंटीरियर दांत हो गया, वहां पे जो ये जिंजाइवा वो पिरामिडल शेप का, पिरामिड शेप का दिख रहा है। देखो ये पिरामिड शेप का दिख रहा है ऐसे, तो पिरामिड शेप का दिख रहा है। अब जो मोलर रीजन पे अगर बात करोगे तो papilla are flattened in buccolingual direction, मतलब बक्कोलिंगुअल डायरेक्शन में फ्लैट होगा एकदम, ठीक है, पिरामिडल, सॉरी पिरामिडल शेप का नहीं होगा, ठीक है ना। <clears throat> Now the shape of the interdental papilla is determined by the contact relationship between the teeth. अब देखो इसका शेप कैसे डिफाइन करेगा, ये एक दांत है और ये दूसरा दांत है, इसके बीच में जो कांटेक्ट है तब तो ये ऐसा शेप बन रहा है ना। अगर मान लो स्पेस होता तो ये पूरा प्लेन होता। मान लो एक दांत ऐसे है, दूसरा दांत इतने दूरी पे है, तो ये थोड़ी ना पिरामिडल होता है ऐसे, वो कैसा होता, वो एकदम रेक्टेंगुलर होता। तो मतलब ये डिपेंड करता है हमारे कांटेक्ट रिलेशनशिप पे, दोनों दांत के बीच में जो कांटेक्ट है उस पे डिपेंड करता है इसका शेप कैसा होगा।
दूसरा, the width of the proximal tooth surface, कितना विड्थ है प्रॉक्सिमल टूथ सरफेस का उस पर भी डिपेंड करता है। <clears throat> दूसरा है courses of the cemento enamel junction. Cemento enamel junction का कोर्स कैसे, जैसे ये दांत हो गया, ठीक है, ये रूट हो गया, अब यहाँ पे जिंजाइवा आता है तो एनामल पोर्शन ये हो गया, सीमेंटम हमारा रूट पे होता है, तो जो इसका एरिया कोर्स है कैसा जा रहा है, ये कैसे कोर्सेज है, मतलब कैसे पैटर्न में है, उसके अकॉर्डिंग भी डिपेंड करता है उसका शेप कैसा होगा, ठीक है। <clears throat> नाउ अब बात करते हैं अटैच्ड जिंजाइवा की। तो अटैच जिंजाइवा हमें पता है कहाँ से शुरू होता है, मार्जिनल जिंजाइवा से लेकर ये मुकोस जिंजाइवल जंक्शन तक, ये जो वाला एरिया है ये बोलते हैं अटैच जिंजाइवा, ठीक है ना। तो क्या बोलता है, it extend from the free gingival grooves से लेकर टू the muco gingival junction, जो ये नीचे आ रहा है ये वाला पोर्शन, वहाँ तक where it meets the alveolar mucosa, उसे बोलते हैं अटैच जिंजाइवा, क्योंकि ये अटैच होता है बोन से। <clears throat> Now the attach gingiva is tightly bond to the underlying alveolar bone, जो मैंने अभी बताया आपको, ठीक है ना। इसका function क्या है, it provides gingival tissue that can withstand the mechanical forces of mastication. जब हम चबाते हैं, जब हम खाते हैं तो बहुत फोर्स होता है उसमें, तो ये क्या करता है, ये टिश्यू क्या करता है, उसको मैकेनिकल फोर्सेस से बचाता है, ठीक है, उसको वहाँ जमाए रखता है, ठीक है। अगर हम ब्रशिंग करते हैं तो भी फोर्स लगता है, तो वो हिलने नहीं देता, फ्री जिंजाइवल को निकलने नहीं देता पूरा, and tension applied on the mucosa, ठीक है। दूसरा, prevent free gingival from being pulled away from the tooth when tension is applied to the alveolar bone. अगर एल्वियोलर बोन पे आप टेंशन कर रहे हो तो वो पूरा बोन से उस जिंजाइवा को निकलने नहीं देता, चिपका के रखता है, ठीक है। तो ये इसका काम होता है अटैच जिंजाइवा का। <coughs> Now the surface of the attach gingiva is stippled like orange peel. ये स्टिपलिंग होता है, मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था, स्टिपलिंग होता है ये अटैच जिंजाइवा में, छोटे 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 दाने जैसे दिखेंगे आपको, ऑरेंज तरह का, ऑरेंज जैसा पील होता है ना वैसा ही दिखेगा पूरा, अटैच जिंजाइवा में होता है। तो ये एमसीक्यू आता है, याद रखना, अटैच जिंजाइवा में स्टिपलिंग होती है, स्टिपल्ड होता है वो। Now the width of the attach gingiva vary from 0 to 9 mm। ये डिपेंड करता है, ये वेरी करता है, 0 से लेकर 9 एम एम तक ये लंबा बड़ा हो सकता है। Now attach gingiva is greatest in incisor region. देखो <clears throat> अब इंसाइजर रीजन में ये 3.5 टू 4.5 इन मैक्सिला में होता है। देखो जैसे ये नापा जाता है इसको, तो देखो ये इस वाले फिगर में देखो नाप रहे हैं इसको, तो जब ये नापा गया तो एंटीरियर जो दांत होते हैं उनमें जो अटैच जिंजाइवा होता है वो थोड़े से ज़्यादा होते हैं, 3.5 टू 4.5 इन मैक्सिला होता है। एंड मैंडिबल में 3.3 टू 3.9 होता है, मतलब मैक्सिला से, तो इसका मतलब ये समझ में आ रहा है कि मैंडिबल में अटैच जिंजाइवा कम है, 3.3 टू 3.9 है, और यहाँ पे कहाँ 3.5 टू 4.5 है, ठीक है ना। तो ये तो थी मैक्सिला और मैंडिबल की बात। अब अगर कैनाइन और प्रीमोलर की बात करें तो वहाँ पे कम होता है, उससे भी कम होता है, 1.9 एम एम इन मैक्सिला और 1.8 एम एम इन मैंडिबल। <clears throat> देखो समझाता हूँ आपको, ऐसी फिगर में आप देख के समझ जाओगे। देखो ये कितना ज़्यादा है, ठीक है, ये इंसाइजर है, वहीं आप देखो कैनाइन का कितना छोटा सा है, ये देखो, तो अंतर पता लग गया ना अब कि कैनाइन का छोटा होता है अटैच जिंजाइवा और, अम, इंसाइजर्स का ज़्यादा होता है। क्लियर हो गया, ये याद रखना है, एमसीक्यू पूछा जाता है ये, ठीक है ना। <clears throat> नाउ अब बात करते हैं alveolar mucosa, जो कि लास्ट पार्ट है हमारा। तो इसका, तो alveolar mucosa is a soft thin mucous membrane, ये थिन है, याद रखो थिन है, अभी बताऊंगा ये थिन से क्या फायदा है। Thin mucous membrane that sides above the marginal gingiva and attach gingiva and continuous across the floor of the mouth, cheeks and lips. देखो <clears throat> समझो, ये जो देख रहे हो लाल लाल, ज़्यादा लाल देख रहे हो, ये यहाँ से लेकर यहाँ तक ये वाला पोर्शन, ये पूरा हमारा alveolar mucosa है, ठीक है। अटैच जिंजाइवा के बाद देखो, the soft and the thin mucous membrane that sides above the marginal gingiva and attach gingiva, ठीक है, and continuous across the floor of the mouth. ये फ्लोर ऑफ the mouth है तो उसमें कंटिन्यूस हो रहा है, माउथ पे, इससे माउथ यहाँ पे आएगा, चीक आएगा, लिप्स आएगा, ठीक है ना, तो वो कंटिन्यूस हो रहा है, तो उसको बोलते हैं alveolar mucosa. अब देखो <clears throat> it is bright red in colour, मैं बोल रहा था ना लाल लाल है, ब्राइट रेड इन कलर है, क्यों? क्योंकि रिच विद ब्लड वेजल्स, यहाँ ब्लड वेजल्स बहुत सारे होते हैं इसके अंदर, and it's shiny and smooth in appearance, ठीक है। तो गाइज ये था आपका alveolar mucosa. इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आगे के टॉपिक्स क्लियर करेंगे। जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ आके सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। एक दूसरे को जब आप शेयर करोगे तो उससे ज़्यादा सीखने को मिलेगा, ठीक है ना। और, अ, मैं ये छोटा-छोटा वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप जल्दी जल्दी देख के पढ़ते रहो। लंबा वीडियो में क्या होता है, आप भी बोर हो जाओगे, मैं भी बोर हो जाऊँगा, इसलिए छोटे-छोटे वीडियो बनाएंगे, जल्दी जल्दी सीखेंगे इसे, ठीक है। Okay, thank you so much.